हेलो एवरीवन, मैं Krishan Sheoran. आज हम बात करेंगे आईआरडीए की तरफ से 1 August 2020 से नए कस्टमर, Bike कस्टमर और Car कस्टमर के लिए क्या guidelines आईआरडीए की तरफ से आई है। अगर 1 August 2020 के बाद कोई भी कस्टमर अपना नया Bike परचेज करता है या कोई भी नया Car परचेज करता है तो उसके Insurance के रिगार्डिंग क्या नई guideline आई कि कौन सा Insurance प्लान कस्टमर ले सकता है और जो लागू होगी 1 August 2020 से, वो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो इस guidelines को थोड़ा सा समझने के लिए हमें पहले दो साल पीछे हमें जाना होगा, यानी कि 1 सितंबर 2018 से आईआरडी की तरफ से नए Bike कस्टमर और नए Car कस्टमर के लिए Insurance के प्लान में, Insurance के रिगार्डिंग कोई प्लान उन्होंने कंपलसरी किया था आईआरडीए ने। और वो क्या प्लान था? वो प्लान था कि अगर 1 सितंबर 2018 के बाद कोई भी कस्टमर अपना नया टू व्हीलर परचेज करता है तो उसको ये वाला जो प्लान है वन प्लस फाइव ईयर वाला, ये कंपलसरी कर दिया था उस कस्टमर के लिए। और सेम Car में अगर कोई कस्टमर अपना नया Car, नई Car परचेज करता है तो उसके लिए वन प्लस थ्री ईयर वाला जो प्लान था वो कंपलसरी कर दिया था। वन प्लस फाइव ईयर का मतलब है वन यानी कि एक साल के लिए ओन डैमेज Insurance उसको लेना कंपलसरी है और पाँच साल के लिए उसको थर्ड पार्टी Insurance लेना कंपलसरी है नए टू व्हीलर कस्टमर को। और एक साल के लिए ओन डैमेज Insurance और तीन साल के लिए थर्ड पार्टी Insurance लेना कंपलसरी है नए Car कस्टमर को। उसके साथ में ये प्लान तो उन्होंने कंपलसरी कर दिया था टू व्हीलर के लिए और Car के लिए। उसके अलावा Insurance कंपनियों के पास आईआरडी की तरफ से एक और अलग ऑप्शनल प्लान था कि वो कस्टमर को प्रेफर कर सकते हैं। वो प्लान था five plus five year two wheeler के लिए और three plus three year car के लिए। फाइव प्लस फाइव ईयर का मतलब है कि पाँच साल का ओन डैमेज Insurance और पाँच साल का थर्ड पार्टी Insurance, तीन साल का ओन डैमेज Insurance और तीन साल का थर्ड पार्टी Insurance. जो ये फाइव प्लस फाइव और थ्री प्लस थ्री ईयर जो प्लान था, इसको Insurance कंपनियां लॉन्ग टर्म पैकेज भी बोलती थी, लॉन्ग टर्म पैकेज पॉलिसी या बंडल्ड पॉलिसी। अब क्या है कि 1 August 2020 से आईआरडी ने जो ये लॉन्ग टर्म पैकेज वाले पॉलिसी वाला जो प्लान था, बंडल पॉलिसी वाला जो प्लान था टू व्हीलर के लिए, इसको विड्रॉ कर दिया है, इसको हटा दिया, इसको कैंसिल कर दिया है। और Car में थ्री प्लस थ्री ईयर वाला जो प्लान था, लॉन्ग टर्म पैकेज पॉलिसी वाला, उसको भी विड्रॉ कर दिया, उसको भी हटा दिया। यानी कि अब एक सितंबर, एक August 2020 से अगर आप अपना नया टू व्हीलर परचेज करते हैं तो जो पहले प्लान ऑलरेडी चल रहा था 1 सितंबर 2018 से एज it is वही प्लान अब चल रहा है और वही प्लान अवेलेबल है। अगर आप नया अपना कोई टू व्हीलर परचेज करेंगे तो आपको वन प्लस फाइव ईयर वाला प्लान मिलेगा।
और Car के लिए वन प्लस थ्री ईयर वाला प्लान मिलेगा। जब आपका ये वन ईयर वाला ओन डैमेज Insurance एक्सपायर होने वाला होता है, एक हफ्ता पहले, दस दिन पहले, तो आपको ये वन ईयर वाला ओन डैमेज Insurance फिर से रिन्यू करवाना होगा। अगर आप इसको रिन्यू नहीं करवाते हैं तो अगर आपके व्हीकल के साथ कोई हादसा होता है, कोई मिसहैपनिंग होती है, तो आपका जो क्लेम है, कंपनसेशन है, वो Insurance कंपनी नहीं देगी। तो यही जो नई गाइडलाइन थी कि ये जो वाला प्लान है ये आईआरडी ने इसको हटा दिया है, यही एक इन्फॉर्मेशन थी। और इसके अलावा अगर आपकी कोई भी Insurance पॉलिसी या क्लेम से रिलेटेड कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, तो आप अपनी क्वेरी क्वेश्चन हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम आपके क्वेरी का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आगे आने वाली जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको आसानी से मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।